pegasus सॉफ्टवेयर करता क्या है? ये किसी के भी टेलीफोन में उसकी मर्जी के बगैर उसे हैक करके उस टेलीफोन के कैमरा को हैक कर लेता है, उस टेलीफोन के माइक्रोफोन को हैक कर लेता है, सेलफोन के, उसके सारे पासवर्ड कॉन्टैक्ट लिस्ट को हैक कर लेता है। और जो बात आप टेलीफोन पर करते हैं या टेलीफोन बंद भी हो, जो कैमरा या माइक्रोफोन के माध्यम से सुनी जा सकती है, वो भी वो भी गैर कानूनी नाजायज तरीके से इस pegasus सॉफ्टवेयर के माध्यम से सुनी जा सकती है। देशवासियों, आप में से किसी के टेलीफोन के अंदर भी नाजायज तौर से ये इजरायली सॉफ्टवेयर pegasus Modi Sarkar डाल सकती है। आपकी बेटी, आपकी पत्नी के टेलीफोन के अंदर ये डाल सकती है। आप अगर बाथरूम में फोन लेकर जा रहे हैं, अपने कमरे के अंदर शयन कक्ष में आपके फोन है, तो आप क्या वार्तालाप कर रहे हैं, आपकी बेटी, आपकी पत्नी, आपका परिवार क्या वार्तालाप कर रहा है, वो सब अब Modi Sarkar सुन सकती है। अगर ये देशद्रोह नहीं, अगर ये राष्ट्रीय सुरक्षा से खिलवाड़ नहीं, तो क्या है?
तानाशाहों की हिस्ट्री खौफ के साय से भरी पड़ी है। अपनी ही अवाम को डराते हैं या फिर उसी अवाम से खौफजदा रहते हैं। पर अफसोस कि भारत की अवाम से तानाशाह नहीं डर रहा है, क्योंकि मेजॉरिटी कम्युनिटी यानी बहुसंख्यक समुदाय का एक बहुत बड़ा सेक्टर यानी हिस्सा इस तानाशाह को उसके सो कॉल्ड मुसलमानों को टाइट करने, मतलब अपने ही मुल्क के बेगुनाह मुसलमानों पर जुल्म करने वाले चेहरे को सपोर्ट करता है। लेकिन मौजूदा तानाशाह ने तो अपने सपोर्टर्स की कमर भी तोड़ते हुए कोई रहम की गुंजाइश नहीं छोड़ी है। दरअसल इजराइल की एक कंपनी ने pegasus नाम का एक जासूसी करने वाला सॉफ्टवेयर बनाया। इस सॉफ्टवेयर से किसी के भी फोन की निगरानी करी जा सकती है। भारत में इस सॉफ्टवेयर के जरिए कई जाने माने लोगों की निगरानी किए जाने के सबूत मिले हैं। जैसे सुप्रीम कोर्ट के ex chief justice Ranjan Gogoi पर एक महिला ने सेक्सुअल हैरेसमेंट का इल्जाम लगाया था। इल्जाम लगाने के कुछ दिनों बाद ही महिला और उसकी फैमिली के दूसरे मेंबर्स के फोन में pegasus नाम का जासूसी सॉफ्टवेयर डाल दिया जाता है। इस इंसिडेंट के बाद रंजन गोगोई ने Modi Sarkar के फेवर में बहुत सारे फैसले सुनाए।
अयोध्या में राम मंदिर के फेवर में फैसला भी गोगोई ने ही सुनाया था। रिटायरमेंट के बाद रंजन गोगोई को BJP ने राज्यसभा का सांसद बना दिया। Modi Sarkar ने अपने इंटरेस्ट में काम करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस तक को नहीं छोड़ा। pegasus अब कोई छोटा मामला नहीं रहा है। pegasus जासूसी कांड के बाद नरेंद्र modi का देश के प्रधानमंत्री के तौर पर बने रहना हमारे देश के कॉन्स्टिट्यूशन और डेमोक्रेसी के मुंह पर तमाचा होगा। modi को फौरन इस्तीफा देना चाहिए। वैसे अमेरिकी प्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सन ने अपने विरोधियों की जासूसी कराने की कोशिश की थी, इसे वाटरगेट स्कैंडल कहा गया था। निक्सन को इस्तीफा देना पड़ा, पर मौजूदा भारत में ऐसे गलत कामों के लिए इस्तीफे नहीं होते हैं। इसी खुलासे के दूसरे पार्ट में बताया कि सिर्फ जर्नलिस्ट और जजेस ही नहीं, ऑपोजिशन पार्टीज के नेताओं, उनके सहयोगियों और खुद BJP के केंद्रीय मंत्रियों की भी जासूसी करी गई या कराने की कोशिश करी गई। इसमें rahulgandhi, उनके दोस्त, उनके सहयोगी, चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर, ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी और Modi Sarkar के दो केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव और प्रहलाद सिंह पटेल शामिल हैं। सबसे अहम बात यह है कि जासूसी सॉफ्टवेयर बनाने वाली कंपनी का कहना है कि वो अपना सॉफ्टवेयर सिर्फ सरकारों यानी गवर्नमेंट्स को बेचती है। अब सवाल यहां पर उठता है कि क्या Modi Sarkar ने भारत में चुनिंदा लोगों की निगरानी के लिए यह सॉफ्टवेयर खरीदा, और क्या यह रिपोर्ट उन इल्जामों को पुख्ता नहीं करती है कि भारत सरकार ने कई इंटेलेक्चुअल्स के मोबाइल और लैपटॉप में फर्जी सबूत प्लांट किए और उन्हें अर्नब नक्सल बताकर जेलों में डाल दिया गया? तो आपको बता दूं कि फ्रांस के एनजीओ यानी non governmental organisation Forbidden Stories और एमनेस्टी इंटरनेशनल ने लीक हुए दस्तावेज का पता लगाया है और द वायर और 15 दूसरे MEDIA HOUSES के साथ इसे साझा किया है। इसका नाम रखा गया है pegasusproject. The Guardian, Washington Post, Le Monde ने 10 देशों के तकरीबन 1571 टेलीफोन नंबर्स के मालिकों का पता लगाया और उनकी छानबीन करी। उससे कुछ की फोरेंसिक जांच करने से यह कंक्लूजन यानी निष्कर्ष निकला है कि उनके साथ pegasus स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया गया था। दुनिया के 17 मीडिया इंस्टीट्यूशंस ने मिलकर जो जांच यानी रिपोर्ट तैयार करी है, उसके मुताबिक इजरायली कंपनी ने जिन हजारों नंबरों की निगरानी करी, उनमें से 300 नंबर भारतीयों के हैं, जिनका वेरिफिकेशन किया जा चुका है।
इन 300 लोगों में खुद Modi Sarkar के दो मंत्री, तीन मेन ऑपोजिशन के नेता, 40 जर्नलिस्ट, एक सुप्रीम कोर्ट जज, कई कारोबारियों, गवर्नमेंट ऑफिसर्स और ह्यूमन राइट वर्कर्स शामिल हैं। pegasus स्पाईवेयर के जरिए निगरानी कांड कितना खतरनाक है, इसका अंदाजा आप मेक्सिको के जर्नलिस्ट के कत्ल से लगा सकते हैं। यहां पर आपको बता दूं कि 2017 में मेक्सिको के जर्नलिस्ट सेसिलो बिर्तो की हत्या हुई थी। pegasus स्पाईवेयर के जरिए जासूसी किए जाने वाले नंबरों की लिस्ट में उनका भी फोन नंबर था और उनके कत्ल के बाद उनका फोन बरामद भी नहीं हो पाया था। अब आइए भारत में एल्गार काउंसिल मामले में जिन कार्यकर्ताओं, एकेडमिकन्स और वकीलों को जेल में डाला गया था, उनमें से आठ लोगों के नंबर भी इसी लिस्ट में मौजूद थे जिनकी निगरानी करी जा रही थी। यहां पर आपको बता दूं कि ये एल्गार परिषद यानी काउंसिल है क्या। एल्गार परिषद एक तरह की सभा या रैली है। इस सभा में कई सोशल वर्कर्स, एक्स जजेस, आईपीएस ऑफिसर्स और कई दलित थिंकर्स जुड़ते हैं और वो दलितों पर हो रहे जुल्मों के खिलाफ अपनी बात मजबूत करने के लिए इकट्ठा होते हैं। अगर सिंपल लैंग्वेज में कहा जाए तो इसमें दलितों के खिलाफ हो रहे जुल्मों को लेकर एक मुहिम छेड़ी जाती है जिसमें दलितों के हक और बराबरी को लेकर बात करी जाती है। एल्गार परिषद को पहली बार साल 2017 में 31 दिसंबर को ऑर्गेनाइज किया गया था। उस वक्त ये पुणे की शनिवार वाडा फोर्ट में हुई थी। इस दौरान दलित ऑर्गेनाइजेशन ने एल्गार परिषद के आयोजन से पहले महाराष्ट्र में कई सभाएं ऑर्गेनाइज करी थी, जिसके बाद करीब 45 से पचास हजार लोग इस परिषद में शामिल हुए थे। इसमें 200 से ज्यादा एनजीओ शामिल थे और कई बड़ी हस्तियां भी शामिल हुई थीं। ये भीमा कोरेगांव जंग की 200वीं यानी 200 सालगिरह पर हेल्ड करी गई थी। इस जंग में मंगहार दलितों ने पेशवा के खिलाफ जंग करी थी। इसी परिषद में शामिल हुए लोगों को लेकर एक दूसरी रिपोर्ट में पहले ही बताया जा चुका है कि प्रोफेसर हनी बाबू और कुछ इस परिषद से जुड़े वर्कर्स के लैपटॉप में मालवेयर के जरिए फर्जी दस्तावेज प्लांट किए गए और उन्हें साजिशन जेल में डाल दिया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक रोना विल्सन, हनी बाबू के अलावा वर्नोन गोजाल्विस, आनंद तेल तुम्बडे, प्रोफेसर शोमा सेन, गौतम नवलखा, अरुण फरेरा और सुधा भारद्वाज के नंबरों की जासूसी भी करी गई थी। यहां पर मैं आपको बता दूं कि 2018 के बाद इन सभी इंटेलेक्चुअल समेत कुल 16 कार्यकर्ताओं, वकीलों और एकेडमिकन्स इस मामले में गिरफ्तार हो चुके हैं। इन्हीं लोगों में से एक आदिवासी के हक के लिए लड़ने वाले 83 साल के बुजुर्ग पादरी स्टैन स्वामी भी थे, जिनकी हाल ही में हिरासत में मौत हो गई है। पार्किंसन का मरीज जो अपने हाथ से पानी नहीं पी सकता, उस पर यह इल्जाम था कि वो प्रधानमंत्री modi के कत्ल की साजिश में शामिल था।
रिपोर्ट्स कहती हैं कि अलगार परिषद मामले में गिरफ्तार आरोपियों के अलावा उनके एक दर्जन से ज्यादा रिश्तेदार, दोस्त, वकील और सहयोगी भी इसी निगरानी के दायरे में थे। The wire ने इनके नंबर और पहचान की कंफर्मेशन करी है। पिछले कई दशकों से सियासी जानकारों का मानना है कि कत्ल और जेल के अलावा जासूसी का कोई दूसरा मकसद नहीं होता है और साफ-साफ दिख रहा है कि मौजूदा सियासी माहौल में कौन सा तमाशा सुर्खियों में है। वैसे the wire ने जब होम मिनिस्टर amitshah के बेटे जय शाह घोटाले की खबर छापी थी तो बाकी ज्यादातर मीडिया ने वो खबर नहीं छापी, सिर्फ सरकार की तरफ से जारी बयान और खंडन छापा था। और अब इस ताजा pegasus मामले में भी यही तमाशा दिख रहा है। जब से ये खबर बाहर आई है कि सरकार इजरायली कंपनी के सहारे पत्रकारों, नेताओं और जजेस की जासूसी करवा रही थी, तो खबर छपते ही गोदी मीडिया Modi Sarkar के खंडन को लेकर दौड़ने भागने लगी। गोदी मीडिया ये नहीं बता रहा है कि सरकार के किस बेशर्मी भरे तमाशे से पर्दा उठा है। वो ये बताने की कोशिश कर रहा है कि जो तमाशा चल रहा था वो यहां भारत में नहीं, कहीं और चल रहा था। हर इल्जाम पर गोदी मीडिया बता रहा है कि हमारे आका ऐसे नहीं है। दरअसल pegasus वाली खबर छपने से पहले कई लोगों को इसका अंदाजा हो गया था। इस दौरान गोदी मीडिया तैयारी कर रहा था कि खबर जो भी होगी पहले उसका खंडन करना है, और फिर खबर छपते ही गोदी मीडिया ने इसका खंडन करते हुए ओरिजिनल खबर गोल कर दी। गोदी मीडिया ये नहीं पूछेगा कि सरकार ने ये गुनाह क्यों किया, वो ये बताने में जान लगा देगा कि 16 MEDIA HOUSES ने मिलकर जो स्टोरी छापी है उसमें दम नहीं है, क्योंकि सरकार इससे इनकार कर रही है। वैसे Modi Sarkar ने pegasus जासूसी के मामले में साफ-साफ कहने के बजाय गोलमोल जवाब दिया है। सरकार ने अनऑथराइज्ड जासूसी से इनकार किया है और इन इल्जामों को हकीकत से कोसों दूर बताया है और कहा है कि ऐसा लगता है कि पहले से ही कंक्लूजन निकाल लिया गया है। Modi Sarkar की मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने कहा कि मीडिया संगठनों ने संजीदगी से रिसर्च नहीं करी है और ना ही गंभीरता से इस पर विचार किया है। मिनिस्ट्री ने पहले एक आरटीआई सवाल के हवाले से कहा कि यह पहले भी कहा जा चुका है कि भारत सरकार का pegasus से कोई रिश्ता नहीं है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि सरकार जिस आरटीआई सवाल का हवाला दे रही है वो तो अक्टूबर 2019 में पूछा गया था और उसके जवाब में Modi Sarkar ने pegasus सॉफ्टवेयर खरीदने या खरीदने पर विचार करने से इनकार भी नहीं किया था।
यहां पर मैं आपको बता दूं कि भारत में pegasus का नाम सबसे पहले 2019 में उस वक्त आया था जब व्हाट्सएप ने कबूल किया था कि लोकसभा चुनाव 2019 के दौरान दो हफ्ते के लिए भारत में कई पत्रकारों, वकीलों, ह्यूमन राइट और दलित कार्यकर्ताओं पर नजर रखी गई थी। व्हाट्सएप ने कहा था कि इजरायली एनएसओ ग्रुप ने pegasus स्पाईवेयर का इस्तेमाल 1400 व्हाट्सएप यूजर्स की निगरानी के लिए किया था। अंग्रेजी अखबार द इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक यह हैरान करने वाली जानकारी सैन फ्रांसिस्को की अमेरिकी अदालत में एक मुकदमे की सुनवाई के दौरान सामने आई थी। इस मुकदमे में व्हाट्सएप ने इल्जाम लगाया था कि इजरायली एनएसओ समूह ने pegasus स्पाईवेयर का इस्तेमाल कर 1400 व्हाट्सएप यूजर्स पर नजर रखी थी। एनएसओ ग्रुप और क्यू साइबर टेक्नोलॉजी के खिलाफ मुकदमे में व्हाट्सएप ने इल्जाम लगाया था कि इन कंपनियों ने अमेरिका और कैलिफोर्निया के कानूनों के साथ-साथ व्हाट्सएप की सर्विसेज की शर्तों का भी वायलेशन किया है। यह भी दावा किया गया था कि मिस्ड कॉल के जरिए इन लोगों के स्मार्टफोन में घुसकर इन पर नजर रखी गई थी। और अब pegasus सॉफ्टवेयर के जरिए जर्नलिस्ट, केंद्रीय मंत्रियों, ऑपोजिशन के नेताओं और दूसरे लोगों की जासूसी की खबर पब्लिक होने के बाद एक अहम सवाल ये उठता है कि Modi Sarkar ने ये जासूसी करी या नहीं। तो दोस्तों, Modi Sarkar ने pegasusproject पर कहा है कि सरकारी एजेंसियां किसी को इंटरसेप्ट करने के लिए तयशुदा प्रोटोकॉल का पालन करती हैं। इसके तहत पहले इससे जुड़े ऑफिसर से इजाजत लेनी होती है, पूरे प्रोसेस पर निगरानी रखी जाती है और ये सिर्फ नेशनल इंटरेस्ट यानी राष्ट्र हित में किया जाता है। हम्म, वैसे भी BJP सरकार अपने सारे काम राष्ट्र हित में ही करती है। खैर, Modi Sarkar ने जोर देकर कहा कि उसने किसी तरह का अनऑथराइज इंटरसेप्शन नहीं किया है, लेकिन जानकारों का कहना है कि pegasus स्पाईवेयर हैकिंग करता है और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लॉ 2000 के मुताबिक हैकिंग अनऑथराइज्ड इंटरसेप्शन की कैटेगरी में ही आएगा। Modi Sarkar के मंत्री ने ना जाने क्या-क्या कह डाला। वैसे pegasus के इस्तेमाल का मतलब निगरानी और जासूसी करना नहीं तो और क्या है। सरकार और गोदी मीडिया की सफाई सुनकर अब तो इजरायली कंपनी एनएसओ को भी कह देना चाहिए कि उसका pegasus जैसे स्पाईवेयर कुछ मुल्कों में सिर्फ सैर करने जाता है, उसका इस्तेमाल धर्म कर्म में होता है, निगरानी या जासूसी में नहीं।
जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel politicaltamashawithdrarshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।